आपके लिए आज का राशी पर बताऊंगे आपको आपका दिन कैसा रहेगा क्या कुछ होगा खाथ सारी बाते करेंगे लेकिन सबसे पहले नवरात्री के शुरुआत हो चुकी है तो आप सभी को नवरात्री की धेर सारी शुब काम नाई हम सभी मादरगा की पूजा करते हैं बहुत सारी लोग अपने घर में घर स्थापना करते हैं देवी की अराधना करते हैं अखंड जोद जलाते हैं देवी की अराधना आप सभी मूर्तियों में तो करते हैं एक रिक्वेस्ट है कि जो आपके घर में महिलाई हैं वो भी देवी करती है कुछ भी और सिर्फ घर में ही नहीं आपके बल्की जहां भी महिलाएं आपको दिखती है अग माइन सब करें सब के आध़ करें आगिर कभी लगता है प्रोटेक्ट करनी की जरूरेत है वैसे तो महिलाएं आपको धर्मालाइफ उपर तो देखते रहें और पूजा को सफल बनाई है बाके चले जान लेते हैं आज का दिन सभी बारा राशी वालों के लिए कैसा रहेगा शुरू आज करेंगे पंचांग के लिए तो हमने जाना कि आज का पंचांग क्या है अब बारी आपके राशी बात करेंगे मेश च्राशी की लिए खास रहने वाला है मेश llाशी वालों ऑ को थोड़ा ध्यान देने की जरूरेट है क्योंकि आज हो सकता है पार्यवारिक तनाव आपके चंटा का विशह यानि दिन के उत्राद में टेकर कहास।नी होनी के संभावना है सेहत के लिया गा का दिन आपका अच्छा रहेगा महिलाओं को थोड़ी दिक्कते आ सकती हैं मासिक धर्म से जुड़े हुई या फिर आपको कमर से नीचे कुछ इशूज आ सकते हैं ध्यान दीज़ेगा मेल्स के लिए एक सजिशन है कोशिश करें ओवरेटिंग ना करें आज आपके लिए महा राशी वरिशब राशी वाले आज यात्रा के योग बन रहे हैं धार्मिक कारियों में लप्त रहेंगे आज के दिन लोगों का सपोर्ट मिलेगा बिजनसमैन लोगों के कोई डील पक्की हो सकती है आज के दिन खुश्य आए महा उपाई जान लेते हैं आज का दिन अच्छ दिन आज थोड़ा सा टफ रहेगा काम का दबाव रहेगा तनाव रहने के संभाव ना है तो दिन की शुरुगात योग और ध्यान से कीज़े इससे बहतर कुछ भी नहीं है जब मानसे परिश्वानिया बढ़ती न तो एक ही चीज आपका दिमाग इर कंट्रोल में रहेगा तो आप हर परिश्वानि से लड़ पाएंगे तो आज का दिन जो है उसकी शुरुगात ध्यान और योग से कीज़े रिष्टों में आज के दिन जो लवर्स हैं आपका दिन थोड़ा ठीक नहीं गुज़ेगा क्योंकि हो सकता है लव पार्टनर की निजी परिश्वानिया आप दोनों के रिष्टे पर असर डालें सेहत का खयाल रखना है मितुन राशी वालों को गले से या फिर आपको चस्ट रिलेटेद इशूस आ सकते हैं जिनको अस्थमा है या फिर ब्रिधिंग इशूस है आप खास तो पर खयाल कियेगा महा उपाई बिनको अच्छा बना अलापन दिखा सकते हैं आज के दिन कंट्रोल करना है अपनी जुबान पर कंट्रोल कीजे कहते हैं न तीर से जो चोट लगे या फिर जो किसी चीज के प्रहार से चोट लगे वह भर जाता है लेकिन शब्दों की मार इंसान नहीं भूल पाता तो शब्दों का चायान ध्या का खास तोर पर खयाल रखना है क्योंकि कोई आपके घर में अज बीमार हो सकता है नजर अखिए जो भी आपके बड़े हैं उनके खाने पीने का उनकी सिहत का धियार नखना होगा आज के दिन पार्टनर के साथ जो है किसी बात को लेकर आज हो सकता है कि आपका और अगुम कोशिश करें कि आप कन्याओं को कुछ मीठा खिलाइए और उनका आशिरवाद लीजुए लखी कलर आपके लिए आज है गुरीन लखी नंबर की बात करूँ है वन और भागिस्टार के तौर पर मैं आपको दूँगी पाउंस पर से साध्ये तीन स्टार सेंख राशी जल्दबाजी में काम नहीं करना है भागे का साथ तो मिलेगा नौकरी से जुड़ी हुई यात्राएं हैं आपके योग में कुछ शात्रों को आज के दिन जो एडमुशन लेना चाहते थे कहीं पर आज के दिन आपकी वो ख्वाहिश पूरी हो जाएगी सेहत का खयाल रखेगा महा उपाई जान लेते हैं दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो आज के दिन पक्षियों को दाना डाले लखी कलर की बात की जाए वो है आज आज आपके लिए औरिंज लखी नंबर की बात करूँ है टू और भाग स्टार के तौर पर मैं आपको द सेहत के लिए हाथ से देखा जाए तो आज के दिन बीपी इशू है जिनको हाट इशू है ध्यान दीजेगा दिक्कते वड़ने वाली है आपकी मोवैसे भी मौसम बदलता है तो सेहत परसर पड़ता ही है तो आपको थोड़ा से ध्यान देना होगा पैसों के मामले में देख जाए तो आज के दिन खर्चा बहुत ज्यादा है महा उपाय दिनको अच्छा बनाना चाहते हैं तो क्या करना है गाए को रोटी खिलाई और उनकी पीच पर हाथ फेरिए लाकि कलर आपके लिए यलो है लाकि नंबर की बात करूं है तू और भागिसार के तौर पर मैं आप आप करते हुए आज नजर आने वाले हैं कभी-कभी ऐसा होता है लेकिन कोशिश करें कि आज कि धार्मिक स्थल पर जरूर जाए आप मंदिर ही भी शक न जाए लेकिन मंदिर ही जाए घर के मंदिर में बैठीए आसपास कोई मंदिर है वहां जाकर पांच-दस मिनट वाला है आज के दिन गुस्सा निकालेंगे आप अपने छोटे बच्चों पर अपने भाई बहनों पर संतान पर पैसों के मामले में आज के दिन खर्चा काफी जादा रहने वाला है लेकिन कमी नहीं पड़ेगी कुछ लोग प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करने के बारे में वच्चार कर सकते हैं महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो क्या करना है आज के दिन पोशिश करें कि मचलियों को दाना डाले लाकी कलर की बात की जाए वह है आपके लिए आज और इंच लखी नंबर की बात करूं है ठ्री और भागस्तार के तौर पर मैं अगर के बच्चों के जद भी आज आपके लिए काफी इरिटेट आपको करेगी नई नई शादी हुए तो कुछ खुश खब्रे मल सकती है महा उपाई दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो क्या करना है आज के दिन दान कीजे डोनेट कीजे लाकी कालर आपके लिए आज काफी अट्रैक्ट करने वाली रहेगी लोगों को अपनी तरफ खीचने वाली रहेगी तो वो कारे जो आप अपनी बातों से करवाते हैं वो करवा सकते हैं जहां आपको किसे करने के जदर पड़े वो सारे काम आप कर सकते हैं जो मीडिया में काम करते हैं राजुनीती में क एक तीएट के बीछ है उनको आज खास तौर पर खायाल रखना होगा आपके लिए महाँ पाई क्या है दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो क्या करना है आज के दिन कोशिश करें नंगे पाउं किसी मंदिर जाई और सांत इसाथ धार्मीकस्तल की आतरह से ही हो जाईगी जै आज के दिन लोगों को गाईड करते हुए नजर आएंगे काम की जगा पे आज आपकी तूती बोलेगी यानि हराप छाज आएंगे लोग आपकी बातों को सुनने वाले हैं फैमिली में भी आज के दिन हो सकता है बड़ों के साथ आप अपने अनुभाव को शेयर करें और बड़े भी आज आपसे इंप्रेस हो जाएं तो आज के दिन लोगों को आप काफी अपनी बातों से अपनी चीजों से अट्रैक्ट कर पाएंगे सेहत के मामने में दिन थोड़ा कमजोर है दिन का पुरवार्ध आपको काफी कमजोरी का अहसास कराएगा वीकनिस फील होगी कुछ लोगों को आज के दिन जो है चोटादी लग सकती तो ध्यान दी चुएगा महा उपाए दिन को अच्छा बनाना चाते है तो क्या करना है शाम के समय घर में कपूर जलाईए या घी का दिया जलाईए आपके लिए लगी करण की बात कर ली जाए वो है आज रएड अपरदस्ती किसी पर अपनी बाते थोपने से बचने की जरूरत है आज कोशिश करें दिन को शांती से निकालने की पैसो की बात की जाए तो आज के दिन धनागमन संभा हो है लेकिन फिजूल की चीजों पर खर्चा भी बहुत जादा होगा तो कम भदाशे वाले दियान से महां उपाय दिन को अच्छा बनाना चाहते हैं तो क्या करना है आज माता की पूजा करें देवी दुरगा की पूजा करें आज शक्ती की पूजा करें और सांती सब किसी जानवर को कुछ जरूर खिलाइए किसी जानवर को चाहे वो पक्षी हो चाहे वो कोई गाय हो किसी न कि कलर की बात कर लेते हैं वह है आज ये लो लखी नंबर की बात करों फाइव और भागिस्टार के तौर पर मैं आपको दूंगे पांच में से चार स्टार मीन राशी वाले आज के दिन भाउकता में आके कोई बी डिस्टा नहीं ले रहा है एमोशन पर कंट्रोल कीज़े पार्टनर्शप में बिजनस है तो आज के दिन पार्टनर की तकलीफे उनके दिक्कते आज आज आपकी चंता का विशह होने वाली हैं फामली में किसी बड़े कलर की चीज़े डूनेट करें लाकि कलर की बात कर ली जाए वह आपके लिए वाइट है लगी नंबर की बात करूं वह है टू और भागिस्तार के तौर पर मैं आपको दूंगी पांच में से साड़ी तो जाना हमने कि आज का दिन सभी बार्राश्री वालों के लिए कैसा र कि नमस्कार